ये मौत बेहद अननेसेसरी थी, इसको हुने से बचाया जा सकता था लेकिन नौइडा अथोरिटी जो कानूनन जिम्मेदार है सडक पे निराश्रित कुतों की नजबंदी करने के लिए उन्होंने अभी तक अपने इस कारे को धंग से नहीं किया है पिछले तीन साल से हम नौइडा अथोरिटी की सीईओ को बार-बार पत्र के माध्यम से, शिकायतों के माध्यम से बता रहे हैं कि अनिमल बर्थ कंट्रोल का काम वो जो सेक्टर 94 के शेल्टर में चला रहे हैं सबसे पहले मैं इसके अंदर यह कहूंगा कि पहली बात तो इसकी कोई वीडियो फुटेस सामने आनी चाहिए अगर कोई वीडियो फुटेस है तो मीडिया के माध्यम से उसको सारवजिनिक करा जाए कोई CCTV की फुटेस तो होगी क्योंकि सोसाइटी में CCTV कैमरे लगे होंगे वो भी अभी तक नहीं आई है दूसरी बात है पोस्तमॉटम रिपोर्ट एक बार आ जाए जिससे सारा खुलासा हो सके कि पोस्तमॉटम रिपोर्ट भी इसके अंदर नहीं आई है तीसी और में बात है कि कोई भी जो प्रत्यक्ष दर्शी हो जो जिसने मौके पर देखा हो वो कहा है अगर वो कोई है तो वो सामने आए और अगर वो कोई था तो उसने बचाने की कोशिक क्यों नहीं करें यह सारा का सारा प्रॉपकांड़ा जो मचाया जा रहा है देखिए यह सारा जब आर डबल्यूए के एवे के चुनाव होते हैं तब यह मामले गर्मा आ जाते हैं बच्ची की मौत हुई है उससे मुझे बहुत ज़्यादा समवेदना है लेकिन सबसे पहले देखिए उसके जो तथे हैं वो सामने जरूर आने चाहिए देखो जो हुआ वो बहुत गलत हुआ कि ऐसे मौत होगी बच्चे ही बट किसी ने देखा कुतों ने मारा है बच्चे को क्या किया है उससे पहले कुतों को मारा गया किसी को पता है कोई प्रूफ है कोई CCTV फूटेज है चलो मान भी ले कि एक कुते ने या दो कुतों ने बहर आगया, कहां थे लोग जब कुट्टों मार रहा था बच्चे को, कब कोई आसमास नहीं था, अगर कह रहे हैं कि लेबर का बच्चा था, लेबर कहां थी, उसने ऐसी अपने बच्चे को दूर छोड़ दिया वहां पर, ये भी तो सोचा जा सकता हैं कि क्या हुआ बच्च के साथ, वो तो कोई बोल नहीं रहा, बस इतना न्यूस में आगया कि कुट्टे ने बच्चे को मार किया, इसका ये मतलब नहीं सारे कुट्टे बुरे हैं